हेलो फ्रेंड्स, नमस्कार, मैं हूं नीरज राय और स्वागत है आपका PHARMAHUTS में। दोस्तों आज के वीडियो में हम फिर से एक बार सॉल्व करने वाले हैं आरआरबी Railway Pharmacist एग्जाम्स के क्वेश्चंस को। तो चलिए शुरुआत करते हैं आज के क्वेश्चंस की। दोस्तों सबसे पहला जो क्वेश्चन आता है यहाँ पे वो है, which one of the following is not term associated with the therapeutic drug to drug interaction. मतलब इसमें से कौन सा ऐसा टर्म है जो ड्रग टू ड्रग इंट्रैक्शन नहीं है? Synergism, oxidation, addition and antagonism. तो यहाँ पे सही आंसर जो आपका है आप थोड़ा सा गेस करिए और तब तक मैं आपको आंसर बता रहा हूँ। सुनिए आंसर। आंसर आपका जो है वो है ऑक्सीडेशन। ऑक्सीडेशन एक ड्रग टू ड्रग इंट्रैक्शन नहीं है। नेक्स्ट आगे बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन पे। अगला क्वेश्चन है, which one among the following has high glycemic index. नीचे जितने भी एग्जाम्पल्स दिए गए हैं, ऑप्शंस दिए गए हैं, उसमें किसमें ग्लाइसेमिक इंडेक्स ज़्यादा है, ग्लूकोज ज़्यादा है, वही आपको बताना है। पहला vegetable, whole grain, syrupy fruit and brown rice. आप गेस करिए यहाँ पे कौन सा आंसर सही हो सकता है। तब तक मैं आपको आंसर बताता हूँ। इसका जो सही आंसर है दोस्तों वो है सिरपी फ्रूट। सिरपी फ्रूट में ग्लूकोज की मात्रा ज़्यादा होती है, इसलिए यहाँ पे हाई ग्लाइसेमिक इंडेक्स पाया जाता है। नेक्स्ट आगे बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन पर। अगला क्वेश्चन है, 1 मिलीग्राम इज इक्वल टू, एक मिलीग्राम कितने ग्राम के इक्वल होता है? ऑप्शन देखिएगा 0.001 ग्राम, 0.0001 ग्राम, 0.1 ग्राम एंड 0.01 ग्राम। आप सोचो कि एक ग्राम में होता है 1000 मिलीग्राम, तो एक मिलीग्राम में कितने ग्राम होगा? तो यहाँ पे सही आंसर कौन सा होगा? 0.001 ग्राम। नेक्स्ट, इंडियन स्क्विल का सिनोनिम्स क्या होता है? क्वेश्चन है synonyms of the Indian squill. तो यहाँ पे सही आंसर जो है वो क्या है? Liquorice root, yam, sea onion and arrow poison. अब गेस करिए कौन सा आंसर सही है। इंडियन स्क्विल का सिनोनिम होता है सी ओनियन। सही आंसर क्या है? सी ओनियन। ओके, नेक्स्ट आगे बढ़ते हैं। अगला क्वेश्चन है, emetine is an alkaloid of ipecacuanha act as. Emetine कैसे एक्ट करता है? एंटीसेप्टिक जैसा, एंटी मलेरिया जैसा, अमोबिसाइड या फिर नन ऑफ these. तो यहाँ पे सही आंसर आपको बताऊं तो सही आंसर क्या है आप गेस कर लीजिए। इतनी देर में गेस कर लीजिए क्योंकि अगर मैं ज़्यादा देर रुकूंगा तो फिर वीडियो लंबा होगा, या फिर वीडियो को पॉज करके आप क्वेश्चन सॉल्व करिए। तो यहाँ पे सही आंसर मैं आपको बताता हूँ है अमोबिसाइड। ठीक है, इमेटिन जो होता है वो अमीबिसाइड होता है। नेक्स्ट अगला क्वेश्चन आपका है, cell are enclosed by a plasma membrane composed mainly of. मतलब जो प्लाज्मा मेम्ब्रेन, सेल की प्लाज्मा मेम्ब्रेन होती है वो किस चीज़ की बनी होती है? तो यहाँ पे ऑप्शन दिया गया है lipid protein, protein and emulsified fat, fat and carbohydrate, lipids and emulsified fat. तो सही आंसर आप गेस करिए कौन सा हो सकता है। आपको मैं बताऊं कि जो सेल्स की प्लाज्मा मेम्ब्रेन होती है वो लिपोप्रोटीन की बनी होती है। तो यहाँ पे सही आंसर जो आपका है वो क्या है? फर्स्ट वाला, lipid and protein. Okay, next आगे बढ़ते हैं।
अगला क्वेश्चन आपका है cranial nerves arises from the. Cranial nerve कहाँ से निकलती है? लंग्स से, किडनीज से, ब्रेन से या फिर हार्ट से? आप गेस करिए। क्रेनियल मतलब क्रेनियम, और क्रेनियम का मतलब होता है ब्रेन, मतलब ब्रेन क्रेनियम में होता है, ठीक है। तो यहाँ पे सही आंसर क्या है? क्रेनियल नर्व्स जो होती हैं वो ब्रेन से निकलती हैं, ठीक है। सही आंसर क्या है? Brain. Next question, cryoscopic method is used to adjust. Cryoscopic method किस चीज़ को एडजस्ट करने के लिए यूज होती है? विस्कोसिटी को, आइसोटोनिसिटी को, पार्टिकल साइज को या डिफ्यूजन को? तो यहाँ पे जो सही आंसर है आप गेस कर लीजिए। यहाँ पे सही आंसर आपको मैं बताता हूँ, सही आंसर आपका है आइसोटोनिसिटी। क्रायोस्कोपिक जो, अ, मेथड होती हैं वो आइसोटोनिसिटी को एडजस्ट करने के लिए यूज होती हैं। नेक्स्ट आगे बढ़ते हैं। अगला जो क्वेश्चन है वो है बीसीजी मतलब bacillus Calmette Guerin vaccine is a bovine strain of. किस चीज़ का स्ट्रेन होता है, मतलब किस बैक्टीरिया का स्ट्रेन होता है? तो mycobacterium tuberculosis, salmonella typhi, hepatitis virus या फिर पैरा इन्फ्लुएंजा वायरस। किस वायरस या किस बैक्टीरिया का स्ट्रेन होता है बीसीजी वैक्सीन? तो आप सोचो कि बीसीजी वैक्सीन किस चीज़ में लगता है, उसी के बैक्टीरिया या उसी के वायरस का, अ, स्ट्रेन होगा। तो यहाँ पे आपको बता दें, अगर आप गेस कर लिए हैं तब भी, और नहीं कर पाए हैं तो मेरे क्वेश्चंस के आंसर सुनिए। यहाँ पे सही आंसर जो है बीसीजी वैक्सीन टीबी में दिया जाता है, ट्यूबरकुलोसिस में दिया जाता है, तो यहाँ पे सही आंसर जो होगा माइकोबैक्टीरियम ट्यूबरकुलोसिस का स्ट्रेन होता है बीसीजी वैक्सीन। नेक्स्ट आगे, aspirin should be used with caution in. तो यहाँ पे सही आंसर देखिएगा कौन सा है, अस्थमा, फीवर, हेडेक और ट्रैकिकार्डिया। तो मतलब किस कॉशन में यूज, अ, साथ यूज किया जाता है जो एस्प्रिन होता है, तो आपको बता दें, अ, कि ये अस्थमा, यहाँ पे सही आंसर जो आपका है वो क्या है, अस्थमा, ठीक है। नेक्स्ट आगे बढ़ते हैं। अगला क्वेश्चन आपका है magnesium sulphate is commonly known as, pharmaceutical chemistry में आपने पढ़ा होगा, limestone, Rossella salt, flowers of sulphur and Epsom salt. तो यहाँ पे सही आंसर आप गेस करिए जल्दी से, बहुत आसान है, सही से कौन सा आंसर सही होगा यहाँ पे, इप्सम साल्ट, ठीक है। मैग्नीशियम सल्फेट को इप्सम साल्ट भी कहा जाता है। Next, any undesirable change in the physical, chemical और biological feature of air, land and water is called. आप बताइए, बहुत आसान सा आंसर है, ट्वेल्थ से पढ़ते हुए आए हैं इसका आंसर। इकोसिस्टम बोलते हैं, पॉल्यूशन बोलते हैं, इकोलॉजी बोलते हैं या फिर पॉल्यूटेंट बोलते हैं। तो अगर किसी चीज़ में अनडिजायरेबल फिजिकल, केमिकल और बायोलॉजिकल चेंजेस हो रहे हैं तो उसको हम बोलते हैं पॉल्यूशन। सही आंसर कौन सा है, पॉल्यूशन, ठीक है। नेक्स्ट आगे बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन पर।
अगला क्वेश्चन है कैप्सिड इज प्रेजेंट इन, कहाँ पे प्रेजेंट होता है ये? बैक्टीरिया में, वायरस में, प्रोटोजोआ या फिर फंजाई में। तो यहाँ पे आप सोचो और गेस करो, बहुत आसान है, कौन सा आंसर सही है। तो मैं आपको जल्दी से बता दूं, चलो मैं आपको बताता हूँ। यहाँ पे सही आंसर जो है वायरस है। वायरस जो होता है उसमें कैप्सिड प्रेजेंट होता है, प्रोटीन की खोल होती है जिसको हम कैप्सिड या कैप्सूल बोलते हैं। नेक्स्ट अगला question, the transformation of the larva into an adult through drastic changes is called. मतलब कुल मिला के इतना समझ लीजिए कि transformation of larva in adult क्या कहलाता है। तो चलो बताओ क्या कहलाता है, बडिंग, मीनोपॉज, रिवर्स ऑस्मोसिस या फिर मेटामॉर्फोसिस। तो आप गेस करिए यहाँ पे कौन सा आंसर सही हो सकता है। तो ठीक है, आपने गेस कर लिया होगा। तो अभी यहाँ पे सही आंसर आपको मैं बताऊं तो होता है मेटामॉर्फोसिस। जो ट्रांसफॉर्मेशन होता है लार्वा का, उससे जो एडल्ट बनता है उसको हम बोलते हैं मेटामॉर्फोसिस। ठीक है, इसका सही आंसर है। नेक्स्ट आगे बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन पर। अगला क्वेश्चन है the source of the vincristine is. Vincristine का सोर्स आप लोग जानते हो बिनका होता है, लेकिन अभी ऑप्शन देखिएगा तो उसमें कुछ अलग सा दिया गया है क्योंकि वहां पे बायोलॉजिकल नेम दिया गया है। सोलेनम पैनिकुलेटम, राइसिनस कम्युनिस या कैथरंथस रोजियस एरोजेनस या प्यूनिका ग्रैंटम। तो यहाँ पे सही आंसर कौन सा है, मतलब बिनक्रिस्टिन का सोर्स कौन है? तो यहाँ पे सही आंसर आप गेस कर लीजिए। तो यहाँ पे मैं आपको बताऊं सही आंसर जो आपका है वो है कैथरंथस रोजिनस, ठीक है, जिसको हम बिनका भी बोलते हैं। Next question, who is the, who is known as a iron man of India. ये बचपन वाला क्वेश्चन है, बार बार आता है और ये अक्सर आरआरबी इत्यादि क्वेश्चन जो एग्जाम्स होते हैं उसमें पूछा भी जाता है जी के जनरल नॉलेज में। जवाहरलाल नेहरू को बोलते हैं, समुद्रगुप्त को बोलते हैं, सुभाष चंद्र बोस को बोलते हैं या फिर सरदार वल्लभ भाई पटेल जी को बोलते हैं। तो यहाँ पे सही आंसर आप बताइए और गेस करिए, बहुत आसान है, इसमें कौन सा आंसर सही है। तो यहाँ पे सही आंसर जो है iron man of the India किसको बोलते हैं, सरदार वल्लभ भाई पटेल जी को बोलते हैं। नेक्स्ट आगे बढ़ते हैं। अगला क्वेश्चन जो आपका है वह है कैल्सिटोनिन इज सिक्रीटेड बाय. एक प्रकार का हार्मोन है कैल्सिटोनिन, कहाँ से स्रावित होता है, कहाँ से सिक्रीट होता है, एड्रेनलिन या adrenal glands, parathyroid gland, thyroid glands या फिर नन ऑफ these. तो यहाँ पे जो सही आंसर है आपका, आप गेस करिए कैल्सिटोनिन कहाँ से स्रावित होता है, कहाँ से सिक्रेट होता है, तो थायराइड ग्लैंड से सिक्रेट होता है। Next question, sound cannot travel in, physics में आपने पढ़ा होगा, साउंड जो होती है वो कहाँ यात्रा नहीं कर सकती, कहाँ एक जगह से दूसरी जगह नहीं जा सकती, स्टील में, एयर में, वैक्यूम में या फिर वाटर में। बहुत आसान सा क्वेश्चन है, इस प्रकार के क्वेश्चंस आते हैं, ऐसा नहीं है कि नहीं आते हैं। ये सारे वही क्वेश्चन हैं जो अभी तक आ चुके हैं आरआरबी एग्जामिनेशन में फार्मासिस्ट के। तो यहाँ पे जो सही आंसर आपका है वो है वैक्यूम। वैक्यूम में साउंड ट्रेवल नहीं कर सकती है। नेक्स्ट आगे क्वेश्चन बढ़ते हैं।
Enamel is a constituent of constitute of bones, teeth, nail और हेयर। तो आप सोचिए यहाँ पे सही आंसर कौन सा है, गेस करिए। मैं जल्दी से बता देता हूँ बहुत जल्दी से कि इसमें जो आंसर सही है वो है टीथ। इनेमल जो है वो टीथ का पार्ट होता है। नेक्स्ट अगला क्वेश्चन और लास्ट क्वेश्चन है, इस क्वेश्चन का आंसर मैं नहीं बताऊंगा, आपको बताना है कमेंट बॉक्स में। Which is causative agent of malaria? Malaria का कॉजेटिव एजेंट कौन सा है? Female anopheles mosquito, male anopheles mosquito, या फिर प्लाज्मोडियम, या फिर क्यूलेक्स मॉस्किटो। तो यहाँ पे आपको बताना है कि मलेरिया का जो कॉजेटिव एजेंट होता है वो क्या होता है। तो फ्रेंड्स ये था आज का कुछ क्वेश्चन जो कि Railway Pharmacist एग्जाम में पूछा जा चुका है। तो ये सारे क्वेश्चंस जो हैं आपके लिए हैं, इसको अच्छे से सॉल्व करिए। और अगर इस तरह के वीडियो अच्छे लगते हैं तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिएगा, वीडियो को लाइक कर दीजिएगा और शेयर कर दीजिएगा अपने फ्रेंड्स के साथ। हम इंस्टाग्राम पे फॉलो कर लीजिएगा। Thank you.